शाहनवाज जी से संबंधित ये मामला नहीं है, उनके भाई से जुड़ा हुआ मामला है। शाहनवाज जी इसमें कोई जो है से इसमें संलिप्तता नहीं है। दिल्ली पुलिस ने जांच भी किया है और जांच में शाहनवाज जी को निर्दोष पाया है, इनसे जुड़ा हुआ कोई मामला नहीं बनता है। लेकिन उसके बावजूद उसने जो है से इनके ऊपर आरोप लगाए हैं और न्यायालय को बगैर जानकारी के, बगैर पुलिस की रिपोर्ट के जो है से उन्होंने किया है।
लेकिन सर,
मुझे लगता है कि पुलिस की रिपोर्ट आ जाएगी और न्यायालय को सारे साक्ष्य और सबूत सब कुछ प्राप्त हो जाएंगे तो न्यायालय अपने फैसले को फिर से पुनर्विचार करेगी और बदलने का काम।
बीजेपी के बड़े नेता और राष्ट्रीय प्रवक्ता shahnawazhussain पर जो है रेप का आरोप लगा है और दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा है कि shahnawazhussain पर जो है जल्द से जल्द एफआईआर हो और 3 महीने के अंदर सारी रिपोर्ट जो है वो दिल्ली हाई कोर्ट में जमा किया जाए। लेकिन इस मसले पर जो है हम अभी भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में हैं। हमने प्रेमरंजन पटेल से सवाल पूछा कि क्या कोई आम आदमी होता तो क्या उसको हाई कोर्ट जाना पड़ता। एक महिला का आरोप है, रेप का आरोप है, लेकिन उसके बाद भी 4 साल लग गए हैं रेप के आरोप दर्ज होने में। क्या कुछ कह रहे हैं प्रेमरंजन पटेल, आप खुद सुनिए। बिहार के उद्योग मंत्री और आपके कद्दावर नेता रहे shahnawazhussain पर दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा है कि उन पर जल्द से जल्द जो है रेप का केस जो है दर्ज किया जाए और लगभग 3 महीने के अंदर रिपोर्ट पेश की जाए। इस पर आप क्या कहिएगा सर?
देखिए, ये न्यायिक प्रक्रिया है और न्यायालय ने आदेश किया है, उस पर कुछ नहीं कह सकता हूँ। केवल इतना मैं जानता हूँ कि शाहनवाज जी से संबंधित ये मामला नहीं है, उनके भाई से जुड़ा हुआ मामला है। शाहनवाज जी इसमें कोई जो है से इसमें संलिप्तता नहीं है। अब हाई कोर्ट ने जिस प्रकार से लिए हैं, अब उनको जानकारी नहीं होगा, पुलिस की रिपोर्ट नहीं मिली होगी इस कारण से, जबकि दिल्ली पुलिस ने जांच भी किया है और जांच में शाहनवाज जी को निर्दोष पाया है, इनसे जुड़ा हुआ कोई मामला नहीं बनता है। लेकिन उसके बावजूद उसने जो है से इनके ऊपर आरोप लगाए हैं और न्यायालय को बगैर जानकारी के, बगैर पुलिस की रिपोर्ट के जो है से उन्होंने किया है।
लेकिन
मुझे लगता है कि पुलिस की रिपोर्ट आ जाएगी और न्यायालय को सारे साक्ष्य और सबूत सब कुछ प्राप्त हो जाएंगे तो न्यायालय अपने फैसले को फिर से पुनर्विचार करेगी और बदलने का काम।
सर क्या अगर आम कोई महिला रहती तो उसको भी हाईकोर्ट जाना पड़ता सर एफआईआर के लिए? एफआईआर के लिए हाईकोर्ट जाना पड़ रहा है उस महिला को। 2018 का ये मामला है, लगभग 4 साल हो गए।
ये देखिए, ये जुड़ा हुआ है मामला उनके भाई से और उन्होंने उनके भाई पर लगाए आरोपों को और वो शाहनवाज जी से जोड़ कर करके उसने आरोप लगाए हैं। और इसमें शाहनवाज जी एक रिनाउंड व्यक्ति है, पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं, बिहार सरकार में मंत्री हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं। कोई भी बदनाम करने के लिए कुछ भी कर सकता है। उनके भाई से इनको कोई लेना देना नहीं है, वो उसको सीधे अलग कर दिए हैं। उसके बावजूद इनके ऊपर जो है से दबाव बनाना, दबाव डाल कर करके और कुछ जो है से हासिल करना, ये मुझे लगता है कि ये गलत है। पुलिस की जब रिपोर्ट आएगी तो मुझे लगता है कि ये साफ साफ मामले आ जाएंगे।
प्रेम रंजन पटेल को आपने सुना। प्रेम रंजन पटेल कह रहे हैं कि ये उनका मामला नहीं है, शाहनवाज हुसैन को फंसाया जा रहा है और उनके बेटे का, उनके भाई का ये मामला है। यानी कि उनका कहना है कि जो हाईकोर्ट की टिप्पणी है उसमें जो लड़की आरोप लगा रही है उनमें इस पर उनका कहना है कि ये उनके भाई का मामला है और इसमें शाहनवाज हुसैन को फंसाया जा रहा है, ऐसा उनका कहना है। लेकिन हालांकि जो आशा मेनन जो जज थी उनका जो है तीखी टिप्पणी था कि आखिर लगभग जो है 4 साल हो गए, अभी तक आपने एफआईआर क्यों दर्ज नहीं किया। कानूनी जो सलाहकार हैं बताते हैं कि रेप के मामले में अगर लड़की आरोप लगाती है तो जो आईपीसी है 375 और उसके अलावा और भी जो आईपीसी है उसके तहत तुरंत एफआईआर होनी चाहिए, लेकिन अभी तक जो है इस मसले में एफआईआर नहीं हुआ है। हालांकि शाहनवाज हुसैन अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं और सुप्रीम कोर्ट में भी जो खबरें आ रही हैं उसमें बताया जा रहा है कि वहाँ भी उनको जो है राहत नहीं मिला है। तो देखना दिलचस्प होगा क्योंकि वो बीजेपी कई जो है विपक्ष के नेताओं पे आरोप लगाती हैं, लेकिन अब जो है शाहनवाज हुसैन ही इस रडार में फंस गए हैं और ये छोटा मोटा आरोप नहीं, रेप का, बलात्कार का आरोप उन पर लगाया गया है। फिलहाल जनता जंक्शन आप देख रहे हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।